नमश्कार आप देख रहे हैं समचार एक्स्प्रेस मैं आपके साथ नहा वर्मा हरियाना स्टेट विजिलेंस ब्यूरो करनाल के सेक्टराट कारियाले में सरकारी होस्पिटल के डॉक्टरों द्वारा प्राइवेट होस्पिटल के डॉक्टरों को किस तरह ब्लैक मिल किया जाता है इसका एक मामला सामने आया है जिसमें विर्ख होस्पिटल में कारियरत आई सर्जन रोहित सर्दाना द्वारा दी गई शिकायट पर दिवाकर भटनागर जो सरकारी होस्पिटल में कारियरत है उन पर पहले एक लाग पच्छतर हजार और बाद में छे लाग की डिमांड करने का अरोप लगाया गया स्टेट विजिलेंस ब्यूरो करनाल के स्पी शामलाल बत्रा ने बताया कि सियन विंडो के मध्यम से सुरेश नामक मरीज द्वारा एक शिकायत की गई थी इसी मामले में एक डोक्टर के मध्य बादचित का ओडियो भी पहले सामने आया था जिसके आधार पर स्टेट विजिलेंस ब्यूरो की टीम द्वारा चानबीन शुरू की गई थी इसी मामले में यह कारेवाई की गई है अभी मामला दर्ज कर बारीकी से चानबीन की जा रही है जो भी ब्रस्टाचार में लिप्त होगा उस पर कारेवाई की जाएगी यहां हम आपको बता दे कि पहले भी सरकारी होस्पिटल के डोक्टरों द्वारा प्राइवेट होस्पिटल के डोक्टरों से मिली भगत कर ब्रस्टाचार के मामले उजागर होते रही है इसी कड़ी में सरकारी होस्पिटल के डोक्टरों पर दर्ज मामला भृष्टा चार की और संकेत कर रहा है देखिए क्या कहा स्टेट विजिलन्स ब्यूरो के स्पी श्यामलाल बतरा ने एसे ही लिटेस्ट खबरे पानी के लिए सब्सक्राइब बचन पर क्लिक कर बेल आइकन को दबाए कर दो